Hi friends, welcome back to my channel. आपका बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। pregnancy में महिला को अधिक ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। pregnancy टाइम में उन्हें अपने साथ साथ अपने आने वाले शिशु का भी ध्यान रखना होता है ताकि आने वाले समय में अपना और अपने बेबी का ध्यान रख सकें। फ्रेंड्स, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको समझ में आ सके और पूरी जानकारी मिल सके। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी कोई भी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। pregnancy में गर्भवती महिला को जो भी मन करे वो उसका सेवन कर सकती हैं और अंडे, अंकुरित दालें, ब्राउन ब्रेड, दूध से बनी सब्जी जैसे पनीर, सोयाबीन और दही, इनका सेवन आप करें जिससे बेबी भी पोषण में रहे और आपको भी सही पोषण मिल सके। तो आप ज़्यादा ना खाएं, कम मात्रा में खाएं, मगर ज़रा ज़रा देर में खाएं और दूध का सेवन अधिक से अधिक करें। दूध की चीज़ें से ही बनी चीज़ें भी खाएं जिससे आपको और आपके बेबी स्वस्थ रहे और आपकी हेल्दी डिलीवरी हो। आपको पानी भी अधिक पीना है और पानी उबाल के या फ़िल्टर वाला पानी पीना है जिससे आपका बेबी और आप स्वस्थ रहें और आपका बेबी इस दुनिया में सही से स्वस्थ हेल्दी आ सके। तो आप पानी भी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं और पानी पीने से आपकी बॉडी हाइड्रेट रहेगी, आपके अंदर पानी की कमी नहीं रहेगी और आपका बेबी को भी पानी सही मिल पाएगा। इस बात का आप ख़ास ख्याल रखिएगा। हर गर्भवती महिला गर्भ से हो तो चिंता मुक्त रहे, किसी भी प्रकार की चिंता ना करे, स्ट्रेस ना ले, किसी भी जिन बातों से आपको हर्ट हो दिल से ना लगाएं। ऐसा करने से फ्रेंड्स आपका बेबी हेल्दी नहीं पैदा होता है और आप भी हेल्दी नहीं रहते हैं। तो पॉजिटिव सोचें, अच्छी बुक्स पढ़ें और पॉजिटिव सोचें और चाइल्ड वाली बुक्स पढ़ें जिससे आपकी सोच अच्छी रहे और आप खुश रहें, हैप्पी रहें, जिससे बेबी भी खुश रहे। अब मैं आपको बताती हूँ, अगर आप चिंता करते हैं, स्ट्रेस लेते हैं तो आपको और आपके बेबी को क्या-क्या नुकसान हो सकता है, मैं इस बारे में आपको बताती हूँ। अगर आप चिंता स्ट्रेस लेते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है, लो हो सकता है, जिसके कारण आपका शिशु को सूखा रोग भी हो सकता है, आपके शिशु का वज़न बढ़ने में भी परेशानी हो सकती है और आपका बेबी अनहेल्दी भी हो सकता है। आपके बेबी को माइंड में भी ये चीज़ का असर पड़ सकता है क्योंकि माँ की चिंता लेने से उनके हार्मोन्स चेंज हो जाते हैं और उसका सीधा असर आपके बेबी को पड़ता है। तो फ्रेंड्स, इस बात का आप ख़ास ख्याल रखिएगा कि आपको टेंशन बिल्कुल नहीं रहना है, टेंशन मुक्त रहना है। कोई भी बात हो आप दिल से ना लगाएं, माइंड फ्री रहें, क्योंकि अगर आप स्वस्थ रहेंगे तो आपका बेबी भी स्वस्थ रहेगा और इस दुनिया में आ पाएगा। तो आप इस बात का ख़ास ख्याल रखिएगा। और फ्रेंड्स, मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ कि आपको टेंशन नहीं लेना है, बेबी को सूखा हो सकता है, इसलिए मैं आपसे ये बात शेयर कर रही हूँ।
जब कोई गर्भवती महिला प्रेग्नेंट होती है तो मूड स्विंग होता रहता है, कभी अप डाउन हो जाता है, सर दर्द करता है, तो आप इस बात की भी टेंशन ना लें। यही एक जेनेटिक होता है, ये नेचुरल होता है, लेकिन आप खुद से कोई टेंशन ना लें। pregnancy में आप मोबाइल से दूर रहिए, मोबाइल का ज़्यादा आप यूज़ मत करिए और जब भी आप लेटें तो रात में मोबाइल अपने पास लेट के ना लेटिए, इससे आपके बेबी को असर पड़ सकता है और आपकी pregnancy में भी कॉम्प्लिकेटेड आ सकती हैं। तो आप मोबाइल से ज़्यादातर दूर रहिएगा और मोबाइल का ज़्यादा सेवन नहीं करिएगा। और pregnancy में फ्रेंड चाय, कॉफ़ी या फिर कोई भी कोल्ड ड्रिंक का सेवन अधिक से अधिक ना करें, कम से कम इसका यूज़ करें, कम से कम इसका इस्तेमाल करें। इससे आपके बेबी को और आपको कोई नुकसान ना हो और आप बेबी आपका हेल्दी। फ्रेंड्स, जब भी आप pregnancy कंसीव करें तो आप इस बात का ख़ास ख्याल रखिएगा कि जैसी भी आपकी pregnancy कंसीव होती है तो आपको ऊंची हील की सैंडल नहीं पहनना है और स्लीपर नीचे से जो चिकनी हो वो भी आपको नहीं पहनना है। इससे गिरने का भी खतरा रहता है और ऊंची हील से अबॉर्शन और भी बहुत सारे खतरे रहते हैं। तो आप इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखिएगा कि आपको स्लीपर या सैंडल बहुत सोच समझ के पहनना है। जैसे ही आप प्रेग्नेंट होती हैं तो गर्भावस्था के दौरान सिगरेट और शराब का आप सेवन ना करें, इससे भी बेबी को हानि पहुंच सकती है। तो आप इस बात का भी ख़ास ख्याल रखिएगा। pregnancy में एकदम ढेर सारा खाना ना खाएं, थोड़ी थोड़ी मात्रा में खाना खाएं, जिससे बेबी का मूवमेंट सही से हो सके और बेबी के अंदर सही से पोषण पहुंच सके। तो आपको कम कम मात्रा में खाना खाना है, एकदम ढेर सारा नहीं खाना है। आपको अनार और ताज़े फलों का भी सेवन करना है और दूध भी आपको पीना है। इस बात का भी आप ख़ास ख्याल रखिएगा कि इन चीज़ों खान पान से भी आपका बेबी स्वस्थ रहेगा। तो आपको अपने खान में, अपने डाइट में इस चीज़ का काफ़ी ध्यान रखना है कि आपको सही मात्रा में सही चीज़ लेना है। अगर वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर।